नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर पंकज। दोस्तों, आज बात करेंगे कि गार्डनिंग के बेसिक रूल्स क्या होते हैं जिससे कि हमारे पौधे बहुत अच्छे से और आसानी से चल सकें। तो दोस्तों, बेसिक रूल में सबसे पहला ध्यान रखने वाला जो नियम है वह है प्लांट सिलेक्शन। जब हम नर्सरी से पौधा लाते हैं तो उस समय हमको किस प्रकार के पौधे का सिलेक्शन करना चाहिए जिससे कि वह पौधा हमारे घर में आकर हमारे गमले में अच्छे से चल सके। तो दोस्तों, इसके लिए इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आपका आपको प्लांट सिलेक्शन करना हो तो आप छोटे पौधे का सिलेक्शन करें। ऐसा पौधा सिलेक्ट करें जो पौधा छोटा हो, जो पौधा इमेच्योर हो। मित्रों, इसके बाद आइए बात करते हैं सॉइल प्रिपरेशन की। मिट्टी का निर्माण किस प्रकार से किया जाए। दोस्तों, पौधे दो प्रकार के होते हैं। एक ऐसे पौधे जिनमें टैप रूट सिस्टम पाया जाता है और एक ऐसे पौधे जिनमें एडवेंटिशियस रूट सिस्टम पाया जाता है। दूसरी तरफ एक इस प्रकार के पौधे होते हैं जो सीजनल होते हैं, जो एक ही सीजन में फ्लावर्स देते हैं और ख़त्म हो जाते हैं। और दूसरी तरफ परमानेंट प्लांट्स होते हैं जो हमारे गार्डन को पूरे साल हरा भरा रखते हैं। तो दोस्तों, परमानेंट प्लांट्स में जैसे बहुत सारी वैरायटी पाम की हैं, गुड़हल है, नींबू है, कनेर है, बोगनविलिया है, युक्का है, थूजा है। इस प्रकार के बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जो परमानेंटली हम लोग लगाते हैं और ये तब काम में आते हैं जब हमारे पास कोई भी पौधा फ्लावर देने वाला नहीं होता है। इसके अलावा बहुत सारे सीजनल सीजनल पौधे होते हैं जैसे पिटूनिया है, गुलदाउदी है और फ्लाक्स है, पोर्चुलाका है। तो ऐसे पौधे जो सीजनल होते हैं इनके लिए दूसरे प्रकार की मिट्टी की आवश्यकता होती है और जो परमानेंट वाले प्लांट होते हैं उनके उनके लिए दूसरे प्रकार की मिट्टी की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों, मिट्टी का निर्माण सदैव पौधे की आवश्यकता के अनुसार करें या पौधे के नेचर के हिसाब से करें कि उसको किस प्रकार की मिट्टी की आवश्यकता है। जो परमानेंट प्लांट्स होते हैं इनके लिए थोड़ी सी ऐसी मिट्टी होनी चाहिए जो जिसमें सैंड की मात्रा कम हो। और जो सीजनल प्लांट्स होते हैं इनमें क्योंकि इनमें एडवेंटिशियस रूट सिस्टम पाया जाता है इसलिए इनको पोरस मिट्टी की ज़्यादा आवश्यकता होती है।
दोस्तों फिर आइए बात करते हैं कि जो सॉइल हम बना रहे हैं इसका ट्रीटमेंट कैसे करें। तो सॉइल ट्रीटमेंट के लिए जिस समय आप सॉइल बनाएं उस समय आप इसमें फंजीसाइड ज़रूर मिला दें, क्योंकि दो तरीके का फंगस होता है। एक ऐसा फंगस जिसे कांटेक्ट फंगस कहते हैं और एक ऐसा फंगस जो सॉइल बोर्न फंगस होता है। तो मिट्टी बनाने, जिस दिन मिट्टी बनाएं उस दिन इसमें कोई सा भी फंजीसाइड, चाहे ट्राइकोडर्मा ले लें या कार्बनडाजिम ले लें, मैंकोजेब ले लें, इस प्रकार से कोई भी फंगस मिट्टी मिला दें और मिट्टी में मिलाने के बाद इसको जो है एक दिन के लिए छोड़ दें, एक रात के लिए इसको छोड़ देना चाहिए। नेक्स्ट डे फिर आप इसमें प्लांट को रिपोर्ट करें। दोस्तों आइए बात करते हैं कंपोस्ट की। कंपोस्ट भी एक बहुत अहम आ, मुद्दा है हमारे गार्डन में। तो कंपोस्ट दो प्रकार का होता है। एक तो बायोलॉजिकल कंपोस्ट होता है जिसमें वर्मी कंपोस्ट आता है, जिसमें काऊ डंग आता है, और दूसरा केमिकल कंपोस्ट होता है जिसमें जिंक है, एन पी के है, यूरिया है, डी ए पी है, ये सारे कंपोस्ट आते हैं। तो कोशिश इस बात की करें कि आप सदैव बायोलॉजिकल कंपोस्ट ही सॉइल में मिक्स करें और एन पी के, यूरिया वगैरह, यूरिया तो कतई आप छुएँ ही ना, यूरिया के बारे में सोचें ही ना। डी ए पी और एन पी के आप डाल सकते हैं लेकिन ये भी ना डालें, आप खाली बायोलॉजिकल कंपोस्ट ही इसमें डालें। दोस्तों जब प्लांट्स को इस मिट्टी में मिला दें तो फिर अगला जो मेन मुद्दा है वो आता है वाटरिंग का, कि पौधे में पानी डालें कैसे। तो दोस्तों पौधे में कैसे पानी डालें इसके लिए हमने वीडियो बनाया है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे आपको थोड़ा सा बता देते हैं कि पौधे में पानी पौधे की आवश्यकता अनुसार ही डालें। मित्रों हमारा पौधा तभी मरता है जब हम उसको उसमें ज़्यादा खाद या पानी डाल देते हैं। तो ये समझिए कि ज़्यादा खाद पानी डालने से हमारा पौधा ज़्यादा अच्छा चलेगा नहीं, इसलिए आवश्यकता अनुसार ही खाद और पानी डालें और पानी कम से कम डालें। जब आपको ऐसा लगे कि आपकी मिट्टी सूख गई है, ऊपर से उसकी सरफेस आपको सूखी हुई दिखाई दे, तभी आप इसमें पानी डालें। और दोस्तों अगला जो हिस्सा आता है उसे कहते हैं प्रूनिंग या कटिंग। पौधे की समय समय पे कटिंग करते रहना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। पौधे, क्योंकि अगर आप कटिंग नहीं करेंगे, कभी कभी ऐसा होता है जब कटिंग करने का टाइम होता है उसमें पौधे में बडिंग आने लगती है, जैसे गुलाब में बड आती है, तो आप उस बड का मोह न करें और टाइम पे कटिंग करें। कटिंग करने की पहचान ऐसे होती है कि जिस समय पौधे में नए नए किल्ले निकल रहे हों, नई नई लीव्स निकल रही हों, वही सबसे बेहतर टाइम होता है प्रूनिंग करने का। वैसे बरसात में किसी भी पौधे की प्रूनिंग कर दें, ये ठीक टाइम होता है। इस समय जब आप प्रूनिंग करेंगे तो आपका पौधा बुशी हो जाएगा, पौधा आपका झबड़ीला हो जाएगा और बहुत सारी नई नई ब्रांचेज निकलेंगी और जितनी ज़्यादा ब्रांचेज निकलेंगी उतने ही ज़्यादा आपको फ्लावर मिल पाएंगे। इसलिए प्रूनिंग एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, तो इसलिए प्रूनिंग ज़रूर करें और पौधे को जंगली पने से बढ़ते रहने न दें, क्योंकि इससे जो सो होती है वो ख़राब हो जाती है। इसलिए प्रूनिंग ज़रूर करते रहें। दोस्तों, एक सबसे अहम बात और जो बीच में छूटी जा रही है, गमले में समय समय पे गुड़ाई करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसलिए आपके पास एक छोटी सी खुरपी होनी चाहिए। छोटी सी खुरपी से टाइमली आप पौधे की गुड़ाई करते रहें और गुड़ाई करने के बाद इसमें से दो चार दाने फिर आप डी ए पी भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने जो आपको बेसिक बातें बताई, अगर इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप निश्चित मानिए कि आपको नर्सरी से आप जो भी पौधा लाएंगे वो आपका पौधा मरेगा नहीं और आपका पौधा अच्छे से चलेगा। मित्रों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर करें, आ, क्योंकि हम अपने इस चैनल पे आपको नई नई जानकारियाँ ऐसे ही देते रहते हैं। और ये जानकारियाँ कोई किताबी जानकारियाँ नहीं हैं, ये हमारे लगभग बीस साल का अनुभव है जिसको हम आप लोगों से शेयर कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो। नमस्कार।